जय श्री कृष्णा दोस्तों, क्या आप जानते हैं महाभारत में ऐसी कौन सी स्त्रियाँ थी जिन्हें विवाह के पूर्व ही पुत्र प्राप्त हो चुके थे, पर वे कुंवारी ही कहलाई, उनका कौमारी भंग नहीं हुआ। सत्यवती शांतनु की पत्नी थी। एक समय ऋषि पराशर सत्यवती को देखकर कहा कि हे सत्यवती, मैं तुम्हें एक पुत्र प्रदान करना चाहता हूँ जो भविष्य की धरोहर होगी। यह बात सुनकर सत्यवती हैरान हो गई और बोली कि ऋषिवर, मैं तो अभी कुंवारी हूँ, माँ कैसे बन सकती हूँ? तब ऋषि ने कहा कि इससे तुम्हारा कौमारी भंग नहीं होगा, तुम कुंवारी ही कहलाओगी। इसके बाद ऋषि ने वरदान से सत्यवती को एक पुत्र दिया जो महर्षि वेद व्यास कहलाए। भविष्य में महाभारत में उन्होंने बहुत से योगदान दिए हैं। दूसरी स्त्री का नाम है कुंती। महाभारत में विवाह से पहले कुंती को पुत्र की प्राप्ति हुई थी। महाभारत में कुंती का जिक्र मिलता है कि विवाह से पहले ही कुंती ने एक पुत्र को जन्म दिया था जो कर्ण के नाम से प्रसिद्ध हुआ। पौराणिक कथा के अनुसार कुंती के सेवा से प्रसन्न होकर दुर्वासा मुनि ने उन्हें एक मंत्र दिया था। मंत्र की शक्ति को देखने के लिए कुंती ने मंत्र का उच्चारण करके सूर्यदेव को बुलाया। मंत्र के प्रभाव से सूर्यदेव प्रकट हुए और कुंती को पुत्र प्राप्ति का वरदान दे दिया। इसके साथ ही कुंती को अक्षत रहने का भी वरदान दिया।